प्यारे बच्चों, मैं Rajender Gandhi अपने YouTube चैनल में आपका स्वागत करता हूं। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन अवश्य दबा दें। आज के वीडियो में हम आपकी पाठ्य पुस्तक के अष्टमः पाठ यानी कि आठवें पाठ के अनुवाद पर चर्चा करने वाले हैं, जिसका नाम है त्रिवर्णः ध्वजः अर्थात तिरंगा झंडा। इस पाठ में हमारे देश के झंडे के स्वरूप और उसके महत्व के बारे में बताया गया है। तो आइए शुरू करते हैं। केचन बालकाः काश्चन बालिकाश्च स्वतंत्रता दिवसस्य ध्वजारोहण समारोहे सोत्साहं गच्छन्तः परस्परं संलपन्ति। कुछ बालक और कुछ बालिकाएं स्वतंत्रता दिवस के ध्वजारोहण समारोह में उत्साह के साथ जाते हुए आपस में बातचीत कर रहे हैं। देवेशः देवेश, अद्य स्वतंत्रता दिवसः आज स्वतंत्रता दिवस है। अस्माकं विद्यालयस्य प्राचार्यः ध्वजारोहणं करिष्यति। हमारे विद्यालय के प्रधानाचार्य ध्वजारोहण करेंगे अर्थात झंडा फहराएंगे। छात्राश्च सांस्कृतिक कार्यक्रमान् प्रस्तोष्यन्ति और छात्र सांस्कृतिक कार्यक्रम प्रस्तुत करेंगे। अन्ते च मोदकानि मिलिष्यन्ति और अंत में लड्डू मिलेंगे। डेविडः डेविड, शुचे हे शुचि, जानासि त्वं क्या तुम जानती हो, अस्माकं ध्वजः कीदृशः हमारे हमारा झंडा कैसा है। शुचि अस्माकं देशस्य ध्वजः त्रिवर्णः इति। हमारे देश का झंडा तिरंगा है। सलीमः सलीम, रुचे हे रुचि, अयं त्रिवर्णः कथम यह तिरंगा कैसे। रुचि अस्मिन् ध्वजे त्रयः वर्णाः सन्ति। इस झंडे में तीन रंग हैं। अतः त्रिवर्णः इसलिए तिरंगा है। किं त्वम् एतेषां वर्णानां नामानि जानासि। क्या तुम इन रंगों के नाम जानते हो। सलीमः सलीम, अरे केशरवर्णः श्वेतः हरितः च एते त्रयः वर्णाः। अरे केसरिया, सफ़ेद और हरा ये तीन रंग हैं। देवेशः देवेश, अस्माकं ध्वजे एते त्रयः वर्णाः किं सूचयन्ति। हमारे झंडे में ये तीन रंग क्या सूचित करते हैं। सलीमः सलीम, शृणु सुनो, केशरवर्णः शौर्यस्य श्वेतः सत्यस्य हरितश्च समृद्धेः सूचकाः सन्ति। केसरिया वीरता का, सफ़ेद रंग सत्य का और हरा रंग समृद्धि का सूचक है। शुचि किम एतेषां वर्णानाम् अन्यदपि महत्वं? क्या इन रंगों का और भी कोई महत्व है? डेविडः डेविड आम हाँ कथम न क्यों नहीं? ध्वजस्य उपरि स्थितः केशरवर्णः त्यागस्य उत्साहस्य च सूचकः। झंडे के ऊपरी भाग में स्थित केसरिया रंग त्याग और उत्साह का प्रतीक है। मध्ये स्थितः श्वेतवर्णः सात्विकताया शुचिताया च द्योतकः। बीच में स्थित सफ़ेद रंग सात्विकता और पवित्रता का सूचक है। अधः स्थितः हरितवर्णः वसुंधराया सुषमाया उर्वरतायाश्च द्योतकः। और नीचे स्थित हरा रंग धरती की सुंदरता और उपजाऊपन का सूचक है। तेजिंद्रः तेजिंदर शुचे हे शुचि ध्वजस्य मध्ये एकं नीलवर्णं चक्रं वर्तते। झंडे के बीच में एक नीले रंग का चक्र है। शुचि आम आम हाँ हाँ इदम अशोक चक्रम कथ्यते। इसे अशोक चक्र कहा जाता है। एतत् प्रगते न्यायस्य च प्रवर्तकम। यह प्रगति और न्याय का संचालक है। सारनाथे अशोक स्तंभः अस्ति। सारनाथ में अशोक स्तंभ है। तस्मात् एव एतत् गृहीतम्। उससे ही यह लिया गया है। प्रणवः प्रणव अस्मिन् चक्रे चतुर्विंशति चतुर्विंशति अराः सन्ति। इस चक्र में चौबीस तीलियाँ हैं। मेरी भारतस्य संविधानसभायां बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस तमे वर्षे समग्रतया अस्य ध्वजस्य स्वीकरणं जातम्। भारत की संविधान सभा में 22 जुलाई उन्नीस को इस झंडे को पूर्ण रूप से स्वीकार किया गया। तेजिंदर तेजिंदर अस्माकं त्रिवर्णः ध्वजः स्वाधीनताया राष्ट्रगौरवस्य च प्रतीकः। हमारा तिरंगा झंडा आज़ादी और राष्ट्र के गौरव का प्रतीक है। अतएव स्वतंत्रता दिवसे गणतंत्र दिवसे च अस्य ध्वजस्य उत्तोलनं समारोहपूर्वकं भवति। इसलिए स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस पर इस झंडे को समारोह के साथ फहराया जाता है। जयतु त्रिवर्णः तिरंगे झंडे की जय। जयतु भारतम, भारत की जय। प्यारे बच्चों, आज का अनुवाद यहीं समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम इसी पाठ के अभ्यास पर चर्चा करेंगे। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर लें। धन्यवाद। आप सबका कल्याण हो।